हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। जी लास्ट वाली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से मैंने बचे हुए रोज़ेस को फेंकने के बजाय उनको यूटिलाइज़ किया और उनसे स्किन केयर के लिए सामान बनाया। आज की वीडियो भी उसी वीडियो का सेकंड पार्ट है जिसमें मैं एक और तरीका बताऊंगी यूटिलाइज़ करने का। अगर वो वीडियो नहीं देखी तो जाके पहले वो वीडियो देख लीजिए। तो जी सेकंड मेथड जो है जिससे आप अपने बचे हुए रोज़ेस को यूज़ कर सकते हो वो है rose powder बनाने का और उससे स्क्रब बनाने का। उसमें करना ये है कि आपने जो भी रोज़ेस आपके पास बचे हैं, प्रेफरेबली पिंक या रेड, उनको लेके उनके सारे पेटल्स अलग करने हैं और उनको आपने धूप में सुखाने के लिए रख देना है। एक दिन काफ़ी होगा, एक दिन में हो जाता है। एक दिन में उनके खुश्क होने के बाद जब वो थोड़े से हाथ में लेने के बाद थोड़े से क्रंची टाइप के हो जाए ना, मतलब इस तरीके से हों कि आपको लगे कि हाँ खुश्क हो चुके हैं, इसमें पानी नहीं रहा है, तो आपने इसका पाउडर बनाना है। पानी ना रहे। इनको ग्राइंड करने के बाद ये हमारा rose powder हमारे पास रेडी है, जो कि बिल्कुल ऑर्गेनिक है, इसमें कोई केमिकल नहीं है। बस फिर आपने एक स्पून को लेना है rose powder और उसके अंदर शामिल करनी है बालाई, कच्चे दूध की बालाई। ये बड़ी काम की चीज़ होती है स्किन के लिए। इसको मिक्स करें और जब ये एक पेस्ट तरीके का बन जाए उसको आपने यूज़ करना है as a scrub for your skin. ये कोई इतनी बेहतरीन किस्म की स्किन रेमेडी है ना कि इसका इफ़ेक्ट आपको पहले यूज़ से ही नज़र आएगा। इसको 10 टू 15 मिनट्स तक अपनी स्किन पे अच्छी तरीके से रब करें और उसके बाद आइस कोल्ड यानी ठंडे यख पानी से अपने फेस को वॉश कर लें। ये इतना रिफ़्रेशिंग है और ऑर्गेनिक है कि साइड इफ़ेक्ट तो इसका कोई है ही नहीं, क्योंकि केमिकल नहीं है, तो ये हर किस्म की स्किन पे सूट कर जाता है। हर बंदा आपसे ये पूछेगा कि आपने फेशियल करवाया है क्या, क्योंकि ये लुक ही ऐसा देगा आपको कि ऐसा लगेगा कि अभी अभी आप पार्लर से फेशियल करा के आए हो। तो लड़कियों ट्राई करो ये वाला हैक और इस तरह से तुम्हारे रोज़ेज़ जो हैं वो यूटिलाइज़ भी होंगे और तुम्हारी स्किन भी ना चमकेगी, किसी फेशियल किसी पार्लर की नीड ही नहीं पड़ेगी। तो ट्राई करो और फीडबैक देना मुझे कमेंट्स में कि कैसा लगा, कितना अच्छा इफेक्ट करा। Subscribe to my YouTube channel for more videos like this और नेक्स्ट वीडियो आ रही है जल्द कुछ इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। अल्लाह हाफिज़।